हेलो स्टूडेंट्स, आज हम सॉल्व करने वाले हैं practice set 3.2। देखो इसमें फर्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, कंप्लीट द फॉलोइंग टेबल। तो यहाँ पे हमको एक टेबल दिया हुआ है जिसमें ये है सीरियल नंबर, यहाँ पे कुछ नंबर दिए हुए हैं और इनके पावर्स हमको दिए हुए हैं। नेक्स्ट कॉलम में हमको दिया हुआ है पावर ऑफ द रूट और जो लास्ट कॉलम है उसमें दिया हुआ है रूट ऑफ द पावर। काफी इजी है इसको सॉल्व करना। अब मैं आपको बताती हूँ कि हम इसको सॉल्व कैसे कर सकते हैं। अब हम इसको स्टार्ट करते हैं सॉल्व करना। तो सबसे पहले हम इसका कॉन्सेप्ट समझ जाते हैं। आ, एक एग्जाम्पल लेके मैं आपको बताती हूँ। जैसे यहाँ पे हमको दिया हुआ है 225 रेज टू द 3/2। तो यहाँ पे आपको पावर में दिख रहा होगा 3/2। तो देखो यहाँ जो न्यूमरेटर के प्लेस में होता है उसे हम कहते हैं पावर, और जो डिनोमिनेटर के प्लेस में होता है उसे हम कहते हैं रूट। तो ये अगर आपको समझ में आ गया तो आप सारे क्वेश्चन बहुत इजीली सॉल्व कर सकते हैं। इसके साथ में ही मैंने लास्ट प्रैक्टिस सेट में आपको बताया था कि अगर 3 होता है तो उसे हम कहते हैं क्यूब, और 2 होता है तो हम उसे कहते हैं स्क्वायर, और अगर 4 हो तो फोर्थ, फिफ्थ, सिक्स्थ, ऐसे धीरे धीरे आगे बढ़ता जाता है। बट आपको 2 रहेगा तो आपको स्क्वायर लिखना है और 3 होगा तो आपको क्यूब लिखना है। अब हम स्टार्ट करते हैं सॉल्व करना। देखो ये है सीरियल नंबर, यहाँ पे हमको नंबर दिया हुआ है और फर्स्ट कॉलम में हमको लिखना है पावर ऑफ द रूट और सेकंड कॉलम में हमको लिखना है रूट ऑफ द पावर। बहुत सिंपल है बच्चों, अगर वहाँ पे पावर पहले लिखा है तो आपको पहले पावर लिखनी है, और मैंने आपको बताया है कि जो न्यूमरेटर के प्लेस में होता है वो होता है पावर और जो डिनोमिनेटर के प्लेस में होता है वो होता है उसका रूट। तो अगर पावर ऑफ द रूट लिखा है तो जो पहले लिखा है वो ही आपको पहले लिखना है। जैसे पावर लिखा है तो पहले आपको पावर लिखना होगा और जब रूट पहले लिखा हुआ है तो आपको पहले रूट लिखना है। तो 3 को हम क्या कहते हैं क्यूब, और 2 को क्या कहते हैं स्क्वायर। तो वही सेम यहाँ पे लिखना है। तो ये क्या है यहाँ पे पावर ऑफ द रूट। तो पावर ऑफ द रूट हम कैसे लिखेंगे, क्यूब ऑफ, देखो क्यूब ऑफ, ये हो गया क्यूब जो क्या हो गया पावर ऑफ द रूट। अब सेकेंड हम क्या लिखने वाले हैं root, cube of square root of 225। मतलब जब पावर ऑफ द रूट हम लिखने वाले हैं तो पावर पहले दिया है तो हम पावर पहले लिखेंगे ऑफ, उसके बाद हम रूट लिखेंगे। रूट क्या है? 2, स्क्वायर रूट ऑफ 225, उसके बाद हम लिखेंगे नंबर। नेक्स्ट देखो यहाँ पे क्या दिया हुआ है, रूट ऑफ द पावर। अब रूट पहले दिया है तो हम पहले रूट लिखेंगे। रूट क्या है यहाँ पे? स्क्वायर रूट है, रूट ऑफ द पावर। तो रूट में यहाँ पे हमको 2 दिया है और 2 को हम कहते हैं स्क्वायर, तो हम लिखेंगे square root of cube of 225। देखो square root of cube of 225। देखो यहाँ पे रूट क्या था? स्क्वायर था, तो हमने लिख लिया स्क्वायर रूट ऑफ पावर क्या थी यहाँ पे? क्यूब था, तो हमने लिख लिया क्यूब ऑफ 225। सबसे लास्ट में हमको नंबर लिखना होता है। सेकेंड नंबर हमको दिया हुआ है 45 रेज टू द पावर में हमको क्या दिया हुआ है? 4/5। अब सेकेंड क्वेश्चन में आप देखो पावर में क्या दिया हुआ है? 4 और रूट में क्या दिया हुआ है? 5। तो सबसे पहले हम लिखने वाले हैं power of the root. Power of the root मतलब पावर पहले, तो हम पहले पावर लिखेंगे। पावर यहाँ पे क्या है? फोर्थ, तो हम लिख सकते हैं फोर्थ पावर ऑफ रूट में क्या दिया हुआ है यहाँ पे? फिफ्थ, तो हम लिखेंगे फिफ्थ रूट ऑफ, लास्ट में हम क्या लिखते हैं? नंबर। कितना आ जाएगा यहाँ पे? 45। तो हमने इसको कैसे लिखा? फोर्थ पावर ऑफ, देखो ये 4 है, fourth power of fifth root of 45, मतलब पावर ऑफ द रूट मतलब पावर पहले लिखा, उसके बाद हमने रूट लिखा और सबसे लास्ट में नंबर लिखा। अब हम लिखते हैं root of the power. Root of the power में हम पहले रूट लिखेंगे, उसके बाद पावर लिखेंगे। रूट में क्या है यहाँ पे? 5, तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं? फिफ्थ रूट ऑफ, अब हम लिखेंगे पावर। पावर क्या है यहाँ पे? 4, फोर्थ पावर ऑफ 45। अब हम सॉल्व करते हैं इसका थर्ड एग्जाम्पल। थर्ड एग्जाम्पल में हमको दिया हुआ है 81 रेज टू द पावर में हमको क्या दिया हुआ है? 6/7।
अभी देखो यहाँ पे पावर है सिक्स और रूट है सेवन। अब हम लिखते हैं पावर ऑफ the root क्या होगा, हम पहले पावर लिखेंगे। पावर क्या है यहाँ पे? सिक्स, तो ये हो जाएगा सिक्स्थ पावर ऑफ रूट में क्या है? सेवन, सेवन है तो उसको हम लिखेंगे सेवेंथ रूट ऑफ नंबर क्या है यहाँ पे? एटी वन। ठीक है, तो ये क्या हो गया इसका पावर ऑफ द रूट। तो हमने पहले पावर लिख लिया सिक्स पावर ऑफ, और यहाँ पे रूट हमको दिया हुआ है seven, seventh root of eighty one. अब हम इसका लिखते हैं root of the power. Root of the power में हम पहले रूट लिखने वाले हैं। रूट हमको क्या दिया हुआ है? सेवेंथ, तो ये हम लिख सकते हैं सेवेंथ रूट ऑफ, इसकी पावर क्या है? पावर यहाँ पे सिक्स है, तो ये हम लिख सकते हैं सिक्स्थ पावर ऑफ नंबर क्या है यहाँ पे? Eighty one. नेक्स्ट क्वेश्चन हमको दिया हुआ है fourth one, hundred raise to the power में है फोर और रूट में है टेन। अब हम यहाँ पे लिखने वाले हैं पावर ऑफ द रूट, तो हम सबसे पहले पावर लिखेंगे। पावर यहाँ पे क्या है? फोर है, तो ये हम लिख सकते हैं फोर्थ पावर ऑफ रूट क्या है यहाँ पे? टेन, तो टेन को हम लिख सकते हैं टेंथ रूट ऑफ हंड्रेड। अभी नेक्स्ट हम लिखने वाले हैं root of the power. Root of the power में हम पहले रूट लिखेंगे, उसके बाद पावर लिखेंगे। तो रूट यहाँ पे क्या है? टेंथ, तो ये हम लिख सकते हैं टेंथ रूट ऑफ पावर क्या है यहाँ पे? फोर, तो ये हम लिख सकते हैं फोर्थ पावर ऑफ, अब हम लिखेंगे यहाँ पे नंबर, नंबर कितना है? हंड्रेड। नेक्स्ट क्वेश्चन है twenty one raise to the power में हमको दिया हुआ है थ्री और इसका रूट है सेवन। थ्री को हम क्यूब कहते हैं, मैंने आपको पहले भी बताया है, तो ये हम लिख सकते हैं क्यूब ऑफ, अभी यहाँ पे सेवन क्या है इसका रूट है, अब हम रूट लिखते हैं सेवेंथ रूट ऑफ ट्वेंटी वन, तो ये हो गया इसका क्यूब, तो cube of seventh root of twenty one. अब हम इसका लिखते हैं root of the power. Root of the power में हम पहले रूट लिखेंगे। रूट क्या दिया हुआ है? सेवेंथ, तो ये हो जाएगा सेवेंथ रूट ऑफ पावर क्या है यहाँ पे? Cube, cube of twenty one, और ये हो जाएगा इसका आंसर।
अब हम सॉल्व करते हैं क्वेश्चन नंबर टू। देखो यहाँ पे क्या दिया हुआ है, write the following numbers in the form of rational indices. तो यहाँ पे हमको क्या दिया हुआ है, वर्ड्स में दिया हुआ है और हमको इसको रैशनल इंडिसेस के फॉर्म में लिखना है। बहुत इजी है ये। फर्स्ट क्वेश्चन हमको क्या दिया हुआ है यहाँ पे, square root of fifth power of 121। तो जो स्टेटमेंट दिया हुआ है उसके बेसिस पे हमको इसको रैशनल इंडिसेस के फॉर्म में लिखना है। तो सबसे पहले तो आपको जो बेस नंबर है वो लिखना होगा। बेस नंबर यहाँ पे आपको कितना दिया हुआ है, 121। उसके बाद आपको देखना है कि रूट में क्या दिया हुआ है और पावर में क्या दिया हुआ है। देखो ये क्या लिखा हुआ है, स्क्वायर रूट। आपको पता है कि स्क्वायर का मतलब होता है टू और रूट का मतलब जो डिनोमिनेटर के प्लेस पे आता है। और फिफ्थ पावर, फिफ्थ का मतलब क्या हुआ, ये पावर है, फिफ्थ पावर है और पावर हमेशा न्यूमरेटर के प्लेस में आता है। तो ये हम लिख लेते हैं इसको, हम रैशनल इंडिसेस के फॉर्म में लिख लेते हैं। तो पावर में हमको कितना दिया हुआ है, फाइव। तो ये हम लिख सकते हैं one twenty one raise to the power, ये कितना हो जाएगा फाइव अपॉन रूट में हमको कितना दिया हुआ है स्क्वायर, दैट इज टू, और ये हो जाएगा इसका आंसर। सेकेंड क्वेश्चन हमको दिया हुआ है cube of fourth root of three twenty four. तो इसका बेस नंबर क्या है यहाँ पे थ्री ट्वेंटी फोर, ये हम लिख लेते हैं। अब हम इसके पावर और रूट लिखते हैं। देखो ये क्या लिखा हुआ है, fourth root, that is root के प्लेस पे हमको कितना दिया हुआ है फोर, और पावर के प्लेस में क्यूब दिया हुआ है। क्यूब का मतलब कितना होता है थ्री, और रूट हमको कितना दिया हुआ है four. So three twenty four raise to the power three upon four, और ये हो जाएगा इसका आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमको दिया हुआ है fifth root of square of two sixty four. तो यहाँ का बेस नंबर है two sixty four. Fifth root, that is root के प्लेस पे हमको कितना दिया हुआ है फाइव, और स्क्वायर, स्क्वायर यहाँ पे क्या है पावर है, तो ये हम लिख सकते हैं पावर के प्लेस पे हम लिख सकते हैं टू और रूट के प्लेस पे हम लिख सकते हैं फाइव। ये हो जाएगा two sixty four raise to the power two and root five, और ये हो जाएगा इसका आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है cube of cube root of three. तो यहाँ पे बेस नंबर हमको कितना दिया हुआ है three. Cube of cube root, देखो रूट के प्लेस पे भी यहाँ पे क्यूब है और पावर के प्लेस में भी थ्री है, तो इसको हम लिख सकते हैं three upon three, that is three raise to the power three upon three, और ये हो जाएगा इसका आंसर।